Good morning everyone, आईए आज हम लोग पढ़ेंगे class 2 में Hindi book और हमारा chapter है विग्यापन जैसा कि बच्चों हमने आपको पिछली वीडियो में विग्यापन के बारे में बताया था विग्यापन किसे कहते हैं, विग्यापन क्या है, विग्यापन का अर्थ क्या होता है इसके बारे में हमने आपको बताया था और हमारे कुछ प्रश्णोतर थे, जो रह गए थे तो चलिए इस विडियो में हम उन्हें भी कर लेते हैं दिया हुए है कि सही उत्तर पर सही का निसान लगाओ सबजी वाला अपनी सबजीयों की बता रहा था क्या बता रहा था गिंती या विसेश्ता तो हमारा उत्तर होगा विसेश्ता फल वाले ने गर्मियों की सोगात बताया किसे आम को या अनार को हमारा उत्तर होगा आम को क्योंकि बच्चो सबसे ज़दा फल, सबसे ज़दा आम गर्मी के मौसब में ही मिलते हैं हाँ ना पुण्या फैंसी ड्रेस प्रतियोगिता में बनी थी क्या बनी थी डॉक्टर या फेरी वाली तो हमारा उत्तर होगा फेरी वाली फेरी वाले गा गा कर अपनी चीजों का करते हैं क्या करते हैं बच्चो विज्यापन या नुक्सान हमारा उत्तर होगा विज्यापन विज्यापन का मतलब हमने आपको पिछली वीडियो में बताया है कि विज्यापन का मतलब होता है प्रचार तो फेरी वाले अपनी चीजू का क्या करते हैं, प्रचार करते हैं, दिखे न, आईए आगे बढ़ते हैं तिया हुआ है किसने कहा? प्रस्न संख्या तू, किसने कहा? यहाँ लिखना है, मिस्री हो रहे है खर बुजे, किसने कहा? फल वाले ने तो यहां लिखेंगे फल वाले क्या क्या है आपके पास किसने कहा पुण्या तो यहां लिखेंगे पुण्या यह अपनी चीजों का विज्यापन करते हैं किसने कहा बच्चो भाईया ने ना तो यहां भाईया लिखेंगे हरी हरी मटर ताजी भेंडी लेलो किसने कहा सबजी वाले यहां लिखेंगे सबजी वाले अब हमारा आगे आता है प्रश्न संख्या तीन जो की है निम्न लिखित प्रश्नों के उत्तर लिखो यहां आपको इन प्रश्नों के उत्तर लिखने है फेरी वाले आवाजे क्यों लगाते हैं तो हमारा उत्तर होगा कि फेरी वाले इसलिए आवाजे लगाते हैं क्योंकि वे अपनी चीजों का विज्यापन करते हैं ठीक है बच्चों आपको इन प्रश्णों के उत्तर फेर कॉपी में नोट करने हैं ओके आए आगे बढ़ते हैं पुण्या पर विज्यापन पुण्या पर विज्यापन देखकर क्या प्रभाव पड़ता था तो हमारा उत्तर होगा कि पुण्या पर विज्यापन देखने के बाद यही प्रभाव पड़ता था कि उसके मन में अनेक प्राकार के लालज पैदा होती थी है ना उन सभी चीजों को खरिदने के लिए ठीक है? आगे बढ़ते हैं टीवी पर प्राया कीन कीन चीजों के विज्यापन दिखाए जाते हैं तो हमारा उत्तर होगा कि टीवी पर प्राया अनेक प्राकार की चीजों का विज्यापन दिखाए जाते हैं जैसे कोका कोला, नूडल्स, सर्फ, फेस क्रिम, स्कूटर, आदी ओके क्लियर आईए आगे बढ़ते हैं फेरी वालो से वस्तु लेने से क्या फायदा है? प्राशन कह रहा है कि फेरी वालो से वस्तु लेने के क्या फायदे होते हैं? तो उत्तर होगा बच्चों कि फेरी वालो से वस्तु लेने के हमें अनेक फायदे होते हैं क्या क्या होते हैं? तो सबसे पहले हमें बजार नहीं जाना पड़ता है और वस्तों को हम घर पर ही अपनी पसंद से जाज परह कर, सुंग समझ कर, मोल भाव कर खरिच सकते हैं ठीक है? आईए आगे बढ़ते हैं सही मेल करो यहां आपको मिलान करना है इन सब्दों से हरी हरी क्या होगा? मटर, रसीली, जामूने, मलाई जैसे केले, और मिश्जी जैसे खरबूजे ओके, आईए आगे बढ़ते हैं पढ़ो और समझो दिया हुआ है तारीफ प्रशंसा बढ़ाई क्या यह तीनों सब्द अलग-अलग है? क्या तीनों के अर्थ अलग-अलग है? नहीं, तीनों के अर्थ अलग नहीं है तीनों एक समान है तीनों का अर्थ एक ही जैसा होता है जैसे माल लेजिए कि आप पढ़ने में बहुत तेज है ठीक है? और आप हमेशा क्लास में प्रथम अस्थान पर आते हैं तो लोग आपकी क्या करते हैं? बढ़ाई वो तो बहुत पढ़ने में तेज है हमेशा प्रथम अस्थान पर आता है आपकी तारिफ हो रही है आपकी प्रसंसा हो रही है आपकी बढ़ाई हो रही है है ना? तो ये तीनों एक है मुनाफा लाब फाइदा तीनों का अर्थ भी एक जैसा है मुनाफा लाब फाइदा जैसे मान लिजे कि आपको किसी चीज में फाइदा होता है है ना? किसी चीज को आप कम रेंज पे कम दाम पर उसे खरिदते हैं और उस बस्तू को आप किसी दूसरे के हाथो ज़्यादा दाम में बेजते हैं तो ये आपको क्या हुआ? लाब हुआ आपको फाइदा हुआ है ना? तो ये एक ही है मुनाफा लाब फाइदा मजा आनन्द खुसी जैसे मान लिजे कि आप अपने पैरंट्स के साथ कहीं पार्क घुमने गए उदारन स्वरुप चिर्णिया घर घुमने गए या फिर कहीं हॉल में सिनेमा हॉल में मुवी देखने गए ठीक है? और जब हम वहाँ से वापस लोटते हैं तो हम क्या कहते हैं? बहुत मज़ा आया बहुत खुशी मिली है ना? हमें मुवी देखकर के बहुत खुशी मिली बहुत आनन्द आया बहुत मज़ा आया है ना? ये सब्द हम लोग कहते हैं ना? तो यही है मज़ा आनन्द खुशी लोब लालच लालसा लोब लालच लालसा क्या होता है तो जैसे माल लेजिए कि आपको कोई ड्रेस पसंद आ गई ठीक है आपको कोई ड्रेस पसंद आ गई और आपको खरिदने के लिए आपके पास उसे खरिदने के लिए पैसे नहीं है ठीक है और आपको वो ड्रेस बहुत पसंद है है ना तो आप उसे खरिदना चाहते हैं लेकिन आपके पास तो पैसे ही नहीं है आप कैसे खर देंगे तो ये हुआ लालच कि उस चीज के लिए मेरा मन जो है उस स्वस्तु के प्रती उस चीज के उस ड्रेस के प्रती मेरा मन क्या हो रहा है अकर्सित हो रहा है उसके तरफ बढ़ते जा रहा है है ना उसके उसको लेने के लिए मेरे मन में तरह तरह के लालच पैदा हो रहे हैं लेकिन हम उसे खरिद नहीं पा रहे हैं ललसा हो रही है हमें उस चीज को खरिदने के लिए, उसे पहनने के लिए ये होता है लालच, लोब, आगे बढ़ते हैं इन सब्दों को पढ़ो और इसी प्रकार आगे दिये गए सब्दों को पुरा करो बच्चों, आपको समझ में आ रहा है, ये क्या है? ये प्रत्य है, ये प्रत्य लगे है, ठीक है? हमें इसे यहाँ प्रत्य लगा करके बनाने है जैसे दिया हुआ है, खरिदारी, खातिरदारी, रिस्तेदारी, ठीक है? ये जो दारी है, इसमें क्या है? ये प्रत्या है. इसी प्रकार से यहां दिया हुआ है खान. एक उदारण मैं आपको बता रहे हूँ. खान. ठीक है? और हमने यहां दान. दान लगा करके खान में हमने दान को लगा दिया. तो क्या हो गया? खान दान. ठीक है? ये हमारा एक सबसे पहले मैं आपको प्रत्याय के बारे में बताती हूँ कि प्रत्याय क्या होता है तो बच्चो प्रत्याय वे सब्द है जो दुसरे सब्दों के अंत में जूड करके अपनी प्रकृति के अनुसार शब्द के अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं ठीक है जैसे आपके पास तो खान पहले से हैं, है ना, ये खान पहले से लिखा हुआ है, और इसमें एक नाया सब्द जुड़ गया, जब हम ये दोनों को जोड़ के पढ़ेंगे, तो क्या पढ़ेंगे, खानदान, ठीक है, यहां आपका एक सब्द भी जुड़ गया, और उस सब्द के अर्थ में पर तो आपको यहां लिखने हैं, खानदान और एक और उदारन यहां फूल दान, अगर आपको इससे अलग हट के भी अगर कोई सब्द बनाने हैं, तो आप लिख सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि आपको इससे जुड़ा हुआ होना चाहिए, ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, पान, पान लिखा हुआ है, हमने यहां पान के साथ वाला लगा दिया, क्या हो गया, पान वाला, इसमें हमारा प्रत्य क्या है, वाला, ठीक है, यह हो गया, पान वाला, यहां एक नया सब्द भी जुड़ा, और इस सब्द के अर्थ में परिवर्तन भी हो गया, तो आपको यहां लिखने है पान वाला और यहां लिखने है इस खाली या स्थान पर दूध वाला अगर आप इससे अलग हट के दूसरा सब्द लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं आगे बढ़ते हैं रोसन क्या लिखा है रोसन हमने इसमें प्रत्य इ जोड़ दिया क्या हो गया रोसनी इसमें प्रत्य क्या है इ है बड़ी इ है ये प्रत्य है ठीक है रोसनी और एक यहां लिख देते हैं आजादी है ये हुआ प्रत्य है आगे बढ़ते हैं पाई क्या लिखा है पाई यहां होगा पाईदान और वर्दान अब लास्ट जो आता है वो है फूल तो यहां हम लिख सकते हैं फूलवारी और वनवारी ठीक है तो इसमें क्या करने है प्रत्य लगे है ठीक है प्रत्य लगाना है आगे बढ़ते हैं दिया हुआ है कि सभी प्रकार के फल चखो और उनके स्वाद के सही कॉलम में उनका नाम लिखो यह जो फल है इनको चखना है और इनके स्वाद कैसे है उन स्वादों में इन फलों को लिखना है जैसे माल लिजे खरबूजा खरबूजा कैसा होता है खटा लगता है खाने में कि मीठा लगता है कि फीका लगता है कि कसैला लगता है अगर मीठा लगता है तो हम खरबूजा को मीठा में लिखेंगे खटा लगता है तो खटा में लिखेंगे फिका लगता है तो फिका में लिखेंगे कसेला लगता है तो कसेला में लिखेंगे लेकिन खरबूजा तो न खटा लगता है न फिका लगता है न कसेला लगता है मीठा लगता है तो हम मीठा में लिखेंगे आईए आगे बढ़ते हैं दिया हुआ है तर्बूज तर्बूज को किसमे लिखेंगे? खटा, मीठा, फिकका, कसेला किसमे? फिकका आम, आम कैसा होता है? आम दो तरह के होते हैं एक कच्चा आम होता है एक पका आम होता है पका आम मीठा लगता है लेकिन कच्चा आम खटा लगता है तो यहां तो यह नहीं लिखा हुआ है कि पका आम है कि मी खटा आम कच्चा आम है तो यहां आप आम को इसमें लिख सकते हैं तो भी सही होगा इसमें लिख सकते हैं तो भी सही होगा ठीक है जामुन जामुन अक्सर क्या होता है कसेला ही लगता है तो हम लोग इसी में लिखेंगे लिची मिठी लगती है आडू आडू कौन सा फल है बच्चों आपको पता है आडू भी एक प्रकार का फल है जिसे हम लोग इंगलिस में पीच बोलते है पीच है ना इसे हम लोग इंगलिस में पीच बोलते है और हिंदी में आडू बोलते है जो कि यह मूल रूप से चीन का एक फल है बच्चों यह फल चीन में उगाया जाता था लेकिन अब क्या हो गया कि यह फल को पूरी दुनिया में उगाया जाता है दुनिया के किसी भी कोने में इसे उगाया जाता है, किसी भी देश में उगाया जाता है, ठीक है, यह अनेक हिसों में उगाया जाता है, और इसका जो यह जो फल होता है, आपको पता है कैसा दिखता है, यह फल सेब, सेब तो खाए होंगे, सभी लोग सेब खाए होंगे, यह स सेब की तरह दिखता है ठीक है लेकिन जो इसके अंदर का बीज होता है वह बहुत कठोर होता है है ना इसका बीज जो होता है बहुत कठोर होता है इसलिए इसे सेब के साथ तुलना नहीं किया गया मतलब सेब से इसको अलग कर दिया गया है लेकिन आप इसको जब उपर से दे दिखता है तो आड़ू को हम लोग किस में रखेंगे मिठे अनार, मिठी केला, मिठी पपीता भी, मिठ और चीकू चीकू क्या है बच्चो चीकू भी एक फल ही है जो स्वाद में रसीला और मिठा होने के साथ साथ क्या होता है स्वास्थ्य वर्धक भी होता है मतलब आपके स्वास्थ के लिए अच्छा होता है है ना चीकू खाना चाहिए ठीक है तो चीकू को हम लोग किस में लिखेंगे, मिठा में लिखेंगे आईए आगे बढ़ते हैं दिया हुआ है कि अपनी पसंद के फलों के चीत्र बनाओ बच्चो आपको जो फल आपको पसंद है उनके क्या करना है आपको यहां चीत्र बनाने है ठीक है बहुत सुन्दर सा चीत्र बनाईएगा और उसे कलर भी कर दीजिएगा आज के लिए बस इतना ही चलिए अब आप इसे यह आपका होमवर्क है इसे आप कम्प्लीट कीजिए है ना ओके मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में बाई बाई